नमस्कार दोस्तों, sanyam boutique में आपका स्वागत है। तो आज की इस वीडियो में हम आपको बहुत ही खूबसूरत neck design बनाना बताएंगे जिसका नाम है Halter Neck. तो दोस्तों Halter Neck किस तरीके से बनाना है, बिल्कुल आसान तरीका आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। तो चलिए आपका ज़्यादा समय ना लेते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए पहले हम कटिंग करेंगे अपना फ्रंट का पल्ला, ठीक है। देखिए इस तरीके से हमने फ्रंट पेज को बिछा रखा है। ये डिज़ाइन बनाने के लिए थोड़ी चेंजिंग करनी पड़ती है आगे के पल्ले में। तो क्या चेंजिंग करनी है, देखिए यहाँ से तीन इंच का निशान लगाएंगे इस तरीके से, और लंबाई में हमें लगाना है इस तरीके से साढ़े तीन इंच का निशान। तो ये निशान लगाने के बाद अब आपको इसका इस तरीके से बॉक्स बना लेना है, ठीक है। यहाँ पे ये वाला निशान लगाएंगे, ये आपको आगे तक निशान लगाना है, ये निशान आगे तक लगा देंगे क्योंकि यहाँ पे हमारा तीरा कटिंग होगा तो इसको आगे तक लगा लेंगे। इस तरीके से आपको बॉक्स बना लेना है। देखिए साढ़े तीन इंच लंबाई और ये चौड़ाई हमारी है तीन इंच। अब ये निशान लगाने के बाद इस निशान से नीचे, ठीक है, नॉर्मल फिटिंग के निशान लगा लेंगे हम। यहाँ से देखिए अपना आर्म होल लेंगे, कमर की लेंथ लेंगे और यहाँ से हिप की लेंथ लेंगे, ठीक है। इनको सीधा कर लेंगे इस तरीके से। अब अपनी फिटिंग के निशान लगा लेंगे, ठीक है। नीचे की तरफ आपको नॉर्मल निशान लगाने हैं फिटिंग के, जिस तरीके से आप लगाते हैं। अब देखिए ये निशान हमने लगा लिए हैं। अब देखिए जो भी हमारा कॉलर वाला गला होता है या फिर बोट शेप गला होता है, उसका तीरा हम बड़ा कटिंग करते हैं, ठीक है। तो इसका तीरा आपको बड़ा कटिंग करना है क्योंकि ये हमारा बैन वाला गला है। तो साढ़े सात इंच इसका तीरा लेंगे और यहाँ से आपको लेना है छः इंच, ठीक है। नीचे से आपको डेढ़ इंच कम लेना है, ऊपर के मुकाबले नीचे से डेढ़ इंच कम लेंगे। अब इस तरीके से क्रॉस में निशान लगाने के बाद आर्म होल की गोलाई आपको दे देनी है, ठीक है। नीचे से भी निशान कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। ये हमारा एक्स्ट्रा मार्जिन हो गया, दो दो इंच का एक्स्ट्रा मार्जिन आप रख लें। तो निशान हमारे इस तरीके से यहाँ पे हमने लगा दिए हैं। अब यहाँ से देखिए हल्का सा आपको तकरीबन हाफ इंच इस तरीके से कंधे को डाउन कर देना है, ठीक है। डाउन में कटिंग करेंगे इसको, तो यहाँ से इस तरीके से कटिंग कर देंगे। निशान हमारे लग चुके हैं, इसको कटिंग कर देंगे अब। तो देखिए फ्रंट हमारा कटिंग हो चुका है, इसको साइड में रखेंगे। अब देखिए हमने अपना बिछाया है बैक का पल्ला, ठीक है। इस कपड़े में हम अपनी बैक निकालेंगे। तो बैक जो है हमें नॉर्मल कटिंग करनी है, जिस तरीके से कटिंग करते हैं। ये जो हम एक्स्ट्रा कपड़ा है हमारा, इसको अंदर फोल्ड करेंगे और यहाँ पे रख लेंगे, ठीक है। इस तरीके से इसको सेट आपको कर लेना है।
तो देखिए सेट हमने कर लिया इसको, ठीक है। बैक का हमें बिल्कुल सीधा कटिंग करना होता है, बैक में हमें ये बढ़ा के नहीं कटिंग करना है जो हमने कटिंग किया है। यहाँ से इसको अंदर फोल्ड करेंगे और बैक का जो पल्ला है उस पर निशान लगाना है हमें इस तरीके से सीधा, ठीक है। फ्रंट का जो हमने डाउन कटिंग किया है ये हमें डाउन नहीं कटिंग करना है, ये हमें सीधा लेके जाना है, ठीक है। तो बैक का जो पल्ला है तकरीबन हाफ इंच हमारा ऊपर की तरफ रहेगा। अब यहाँ से आपको बैक की शेप दे देनी है यहाँ पे। अब ये निशान जो है इस निशान के ऊपर आपको कटिंग करना है, ठीक है। इसको सीधा कटिंग करेंगे, ठीक है, इसको नहीं डाउन करेंगे हम। फ्रंट हमने डाउन किया था, ये डाउन हमें नहीं करना है, तो इसको कटिंग कर देंगे। तो अब देखिए कटिंग हमारी हो चुकी है, ठीक है। फ्रंट में यही चेंजिंग हमें करनी होती है, ये बढ़ा के कटिंग करना होता है हमें जो पट्टी सी होती है। अब यहाँ पे कट लगा लेंगे कमर का और यहाँ पे हिप साइज का आपको कटिंग कर लेना है, यहाँ पे कट लगा लेने हैं आपको। अब देखिए बुकरम का पीस लिया है हमने, चौदह साढ़े चौदह इंच हमारी लंबाई है और आठ इंच हमारी इस पट्टी की चौड़ाई है। इसको डबल कर लेंगे इस तरीके से। तो ठीक है, अब हम यहाँ पे Halter Neck कटिंग करेंगे। अब देखिए ये निशान हमने जितना लगाया था, लंबाई में साढ़े तीन और चौड़ाई में तीन इंच, ये बॉक्स हमने कपड़े का कटिंग किया हुआ है ना, तो ये सेम निशान हमें बुकरम पे भी लगाना है, लंबाई साढ़े तीन इंच और चौड़ाई तीन इंच, ठीक है। ये बॉक्स हमें बना लेना है, सेम बॉक्स बना लेंगे जिस तरीके से हमने कपड़े में कटिंग किया है कुर्ती में। तो ये हमारा बॉक्स बन गया। अब यहाँ से आपको लेनी है गले की लंबाई, जितनी भी आप गले की लंबाई रखेंगे उतने आपको निशान लगा लेना है, ठीक है। सात, साढ़े सात, आठ, जितना भी आप गला रखना चाहें आप निशान लगा लें गले की लंबाई का, ठीक है। तो ये निशान हमने लगा दिया है। अब इसके बाद देखिए यहाँ पे इसको सीधा कर लेंगे, ठीक है। अब देखिए ये हमने चौड़ाई कितनी रखी है, तीन इंच, तो इसको भी यहाँ पे तीन इंच पे रखते हुए इसको निशान को ऊपर तक लगा लेंगे इस तरीके से। अब देखिए यहाँ पे लेना है हमें एक इंच का निशान, इस तरीके से एक इंच का निशान आपको लगा लेना है। तो ये एक इंच का निशान लगाने के बाद अब आपको देनी है अपने गले की शेप का निशान आपको लगाना है, जो भी गला आप कटिंग करना चाहें, ठीक है। इस तरीके से हम इसमें मटका शेप में ये गला बनाएंगे, ठीक है। इसको इस तरीके से आपको इसको डार्क कर लेना है, ठीक है। ज़रूरी नहीं है आपको यही शेप बनानी है, आपको पांच शेप बनानी है, आप इस तरीके से पांच शेप में लगा लें, ठीक है। या फिर स्वीट हार्ट आपको बनाना इस तरीके से करेंगे और यहाँ पे इस तरीके से गोलाई दे देंगे ऊपर की तरफ। स्वीट हार्ट पान आप बनाना चाहें बना सकते हैं, हम इसको मटका शेप में बनाएंगे। तो इसके ऊपर आपको निशान के ऊपर इसको कटिंग कर देना है।
अब यहाँ से एक इंच का निशान लगाएंगे इस तरीके से। यहाँ पे इसको निशान को डार्क कर लेंगे। यहाँ पे इसको एक इंच की पट्टी को आपको कटिंग करना है चौड़ाई में। तो ये हमने कटिंग कर ली है। ये देखिए इस तरीके से हमारा ये नेक कटिंग हो चुका है। फ्रंट को साइड में रखेंगे, एक्स्ट्रा कपड़ा आपको लेना है, इसके ऊपर इसको रखेंगे, इस तरीके से रखना आपको, यहाँ पे सिलाई लगानी है, ठीक है। तो सिलाई आप लगा लें। यहाँ पे सिलाई लगाने से पहले एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है, यहाँ से आपको ये दो इंच चौड़ाई रखनी है, तब आपको सिलाई लगानी है, इसको ज़्यादा नहीं करना है, ठीक है। सिलाई आपको लगा लेनी है। तो देखिए सिलाई हमने इस पर लगा ली है। अब यहाँ से आपको क्या करना है, इस तरीके से अंदर फोल्ड करेंगे और इसको एक पैर की सिलाई लगाते हुए, ठीक है। देखिए एक पैर की सिलाई लगाने के बाद एक्स्ट्रा मार्जिन हमने इसका कटिंग कर दिया है। इस तरीके से आपको अपना नेक तैयार कर लेना है। तो ये हमारा फ्रंट का पल्ला है। अब बाकी का काम हम मशीन पे करेंगे। तो देखिए सबसे पहले आपको क्या करना है, इस तरीके से ये जो हमने नेक तैयार किया है यहाँ पे इसको फोल्ड करेंगे, यहाँ पे कट लगा लेना है सेंटर में, ठीक है। देखिए एक सेंटर में कट हमने लगा रखा है, तो आपको भी सेंटर में कट लगा लेना है और यहाँ पे भी आपको सेंटर कट लगा लेना है इस तरीके से। अब इसको पीस को इस तरीके से खोल लेंगे। अब यहाँ पे इसको सेंटर कट मिलाते हुए इसको रखना है। नीचे से भी देखिए यहाँ पे गला बिल्कुल आपको सीधा रखना है। यहाँ पे पहले आपको सेंटर में कच्चा लगा लेना है, ठीक है। ये कच्ची सिलाई आप लगा लें ताकि आपका गला इधर उधर हिले ना, गला आपका सीधा लगे। अब देखिए आपको बुकरम की यहाँ पे जड़ में सिलाई लगानी है, ठीक है। बुकरम के ऊपर आपको नहीं सिलाई लगानी है, बुकरम की जड़ में आपको ये सिलाई लगानी है, ठीक है। नॉर्मल गला जैसे हम लगाते हैं ना, वैसे आपको ये गला लगा देना है। तो यहाँ पे सिलाई लगा लेंगे इस तरीके से। देखिए सिलाई हमने इसमें लगा ली है। अब यहाँ से एक एक पैर के मार्जिन से इसको कटिंग कर लेंगे। कटिंग करने के बाद गोलाई में कट लगा लेंगे, ठीक है, सिलाई को बचाते हुए। इससे क्या होगा, हमारा गला अच्छे से अंदर पलटा जाएगा, ठीक है। इस तरीके से अंदर पलट लेंगे इसको, गले को इस तरीके से अंदर की साइड में पलटने के बाद आपको ना इसके ऊपर प्रेस कर लेनी है, इसको बिठा लेना है प्रेस की मदद से। तो देखिए प्रेस हमने इसके ऊपर कर ली है। देखिए इस तरीके से हमने इसको बिठा लिया है। अब आपको क्या करना है, देखिए यहाँ पे जहाँ तक हमारा गला आया हुआ है यहाँ पे चाक से निशान लगाना है, ठीक है। इस तरीके से गले के बराबर निशान के, इस तरीके से गले के बराबर निशान लगा लेंगे, ठीक है। इस निशान के ऊपर हम सिलाई चलाएंगे जब हम इसको जोड़ेंगे।
तो इसलिए निशान लगा रहे हैं ताकि हमें ध्यान रहे। अब देखिए ये जो हमने निशान लगाया, यहाँ से आपको एक एक पैर बाहर की तरफ इसको कटिंग करना है यहाँ पे, ठीक है। दो दो पॉइंट का मार्जिन छोड़ देंगे यहाँ पे, इस तरीके से दो पॉइंट का मार्जिन छोड़ते हुए आपको इसको कटिंग कर देना है। अब देखिए ये हमने कटिंग कर दिया है। अब आपको सिंपल क्या करना है, बैक उठानी है इस तरीके से। ये हमारा बैक का पल्ला है, ठीक है। पहले बैक के पल्ले में आपको सेंटर कट लगा लेना है इस तरीके से। तो सेंटर कट लगाने के बाद अब आपको देखिए क्या करना है, यहाँ पे देखिए हम इस कंधे को इस तरीके से जोड़ेंगे, ठीक है। यहाँ पे रखेंगे, एक बार इसको नाप लेंगे, यहाँ रखेंगे इस तरीके से, आपको इसको घुमाना है यहाँ पे, ठीक है। हमारा कट जहाँ तक आया हुआ है, ठीक है, ये देखिए हमारा कट है, कट की सीध में आपको निशान लगाना है इस तरीके से, ठीक है। एक बार हो रहा आप समझ लें। यहाँ पे कंधी रखेंगे इस तरीके से, हमें इसमें सिलाई लगानी है ना, तो आपको निशान लगा लेना इस तरीके से, कट की सीध में आपको निशान लगा लेना है, ठीक है। तो निशान लगाने के बाद अब पहले आपको क्या करना है, इसको जोड़ना है, ठीक है। यहाँ से इस तरीके से इसको पहले खोल लेंगे, यहाँ पे इस तरीके से। यहाँ पे खोलने के बाद देखिए ये जो निशान है ना हमारा, इस तरफ भी आपको लगा लेना है, ठीक है। ये तकरीबन हाफ इंच का निशान है हमारा। तो यहाँ पे इस तरीके से निशान लगाते हुए आपको सिलाई मारनी है पहले, ठीक है। ये हमारा एक्स्ट्रा है तो ये हम इसको ज्वाइंट कर देंगे। तो ये हमने जोड़ दिया है। अब इसको इस तरीके से खोल लेंगे पहले, खोलते हुए इसको अच्छे तरीके से इस तरीके से नाखून की मदद से ना इसको अच्छे से बैठा लेंगे, ठीक है। यहाँ पे इस तरीके से। अब इसको सीधा करेंगे, इस तरीके से सीधा कर लेना है आपको। तो देखिए इसको सीधा करने के बाद हमारा ये कुछ इस तरीके से तैयार हो गया है Halter neck, ठीक है। अब आपको क्या करना है, अब आपको लेनी है बैक का पल्ला। ये हमारी बैक की सीधी साइड है, अब इसको हमें लगाना है, ठीक है। सिंपल एक सिलाई लगानी है, ठीक है। देखिए इस तरीके से आपको इसको रखना है। ये जो हमारा सेंटर का कट है, यहाँ पे कट से मिलाएंगे और यहाँ पे इसको नापते हुए सिलाई आपको लगा देनी है, ठीक है। यहाँ पे सिलाई लगा देंगे। नॉर्मल कंधी आपको जोड़ देनी है बैक के इस तरीके से, ठीक है। इसको रखेंगे मशीन में और सिलाई लगाएंगे। तो देखिए इस तरीके से इसमें आपको सिलाई लगा लेनी है। अब देखिए यहाँ पे आने के बाद ये जो हमारा सेंटर है इसको आपस में मिलाना है, ठीक है। इसको आपको हल्का भी आगे पीछे नहीं करना है, बिल्कुल ये हमारा मैच होना चाहिए दोनों सेंटर। अब देखिए इस तरीके से इसको आगे की सिलाई लगा लेंगे।
और आपको पूरे में ये सिलाई लगा देनी है। अब देखिए सिलाई हमने इसमें लगा दी है, ठीक है। सिलाई लगाने के बाद अब इसमें आपको क्या करना है, यहाँ पे ये जो है ना हमारा यहाँ पे कट लगा लेना है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे हमारी सिलाई, हमने सिलाई को घुमाया हुआ है, यहाँ पे कट लगा लेंगे। देखिए इस तरीके से कट लगाने के बाद अब इसको इस तरीके से पलट लेंगे, ठीक है। अब सिंपल आपको क्या करना है, ये जो हमारा बैक का मार्जिन है इसको अंदर दे देना आपको इस तरीके से, यहाँ पे अंदर इसको दे देंगे इस तरीके से, इसको आपको सेट कर लेना है। यहाँ पे हमें तुरपाई करनी होती है, ठीक है। तो यहाँ पे अब आप क्या करना है, पूरे गले में आपको तुरपाई कर देनी है, ठीक है। यहाँ पे इस तरीके से अंदर रखते हुए, मार्जिन को अंदर रखते हुए पूरे गले में आपको तुरपाई कर देनी है। तो चलिए मैं एक बार तुरपाई कर लेता हूँ। तो देखिए पूरे गले में तुरपाई करने के बाद हमारा ये Halter Neck इस तरीके से तैयार हुआ है। तो बिल्कुल सुंदर सा neck design हमारा ये बना है। तो दोस्तों वीडियो अगर आपको पसंद आई हो, वीडियो को लाइक करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय से मिलती रहे। तो मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ। Thank you for watching.